Hi friends, self Dr. Sunil and uh, you have most welcome on my YouTube channel All Healthcare Pharmacy. आज का डिस्कशन टॉपिक है हैब्डिको mensol tonic, जिसे हम फीमेल टॉनिक के नाम से भी जानते हैं। अब फीमेल टॉनिक इसे क्यों कहा गया? क्योंकि यह सिर्फ मेड ओनली फॉर फीमेल, यह सिर्फ महिलाओं के लिए ही निर्मित किया गया है। तो इसके इस्तेमाल के बारे में देख लिया जाए कि हैब्डिको mensol tonic का इस्तेमाल किन परिस्थितियों में किया जाता है। तो Mensol tonic is effective for women health, यह महिलाओं के स्वास्थ्य के लिए है बनाई गई सिरप है, ठीक है। And improve various health problem related to mensurations, मासिक धर्म से संबंधित विभिन्न प्रकार की बीमारियों या प्रॉब्लम या समस्याओं को दूर करने के लिए की जाती है। It is helpful in menstrual problem, यह मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम में क्या करी जाती है, यूज की जाती है। जैसे में like pain in pelvic organs, यह रिप्रोडक्टिव सिस्टम का एक हिस्सा है जिसमें होने वाले दर्द, पेल्विक ऑर्गन्स में होने वाले पेन जब mensuration discharge होता है, ठीक, ब्लीडिंग जब होती है एक महिला की मासिक धर्म से संबंधित है, ठीक है, तो उस समय जो पेल्विक ऑर्गन्स है, आपके नाभि के नीचे वाले हिस्से को हम पेल्विक ऑर्गन्स के नाम से जानेंगे, उसमें होने वाले क्रैम्पिंग पेन या किसी भी तरह के दर्द से संबंधित treatment में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मीन्स इरेगुलरिटीज़, जो मासिक धर्म में परिवर्तन या उसकी आने वाली जो तारीख या डेट होती है उसमें आगे पीछे होने की समस्या में करेंगे। And dark clots, dark clot मतलब आप समझ जाइए कि जो ब्लीडिंग होती है उसमें जो ब्लैक कलर डार्क हो जाते हैं, रेड जो ब्लड होता है वो क्या होता है, जमा जैसा अगर आ रहा हो या क्लॉटेड हो रहा हो तो उसके treatment में भी इसका इस्तेमाल करेंगे हम, ठीक। Leucorrhoea डिस्चार्जेस, अब Leucorrhoea discharge जिसे हम white discharge भी कहेंगे, Leucorrhoea अगर किसी भी वुमेन्स के Leucorrhoea discharge की प्रॉब्लम है उसके treatment में हेडेक। अब जब इतनी mensuration और Leucorrhoea की समस्या होगी तो उस महिला के वीकनेस ऑब्वियसली होगी, तो हेडेक हो सकता है, सिर दर्द, बैक पेन, कमर दर्द, ओके, लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख की में होने वाली कमी, एंजाइटी, घबराहट होगी उसे, ठीक, अनीमिया हो सकती है अगर मासिक धर्म में परिवर्तन हो रहा है, फिफ्टीन डेज ट्वेंटी डेज में बार बार आ रहा है, बहुत लॉट्स ऑफ ब्लीडिंग हो रही है, तो उसकी उसे क्या ब्लड डिफिशियंसी डिजीज हो सकती है जिसे हम एनीमिया कहते हैं, okay. Burning in hand and feets, अगर हथेली में या पैर के तलहटी में अगर जलन जैसी समस्या हो रही हो तो वह भी mensuration से संबंधित ही एक बीमारी का संकेत है। एंड वीकनेस, कमजोरी में भी इसका इस्तेमाल करेंगे। Lack of strength, direction of uses, इस्तेमाल करने के निर्देश क्या है? One tablespoon mix equal quantity of water and take TDS, एक चम्मच को क्या करना है, एक चम्मच पानी में मिक्स मिलाकर तीन बार दिन में तीन बार लेना है, या अथवा as directed by the physician या चिकित्सक के निर्देशानुसार लीजिए। सेफ्टी इंफॉर्मेशन, जो mensol tonic है उसके लिए क्या है, कुछ सेफ्टी इंफॉर्मेशन जो मैं आपको बताने वाला हूँ। Store in cool and dry and dark place. इसको क्या करना है, ठंडे, शुष्क और अंधेरे कमरे या डार्क प्लेस पर रखना है। Protect from direct sunlight contact. Sunlight means धूप से बचाना है इसे, इस सिरप को। Read the label carefully before use. इसका इस्तेमाल करने से पहले लेबल को हम अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। Do not exceed the recommended doses. जो डोज निर्धारित किया गया है डॉक्टर के द्वारा उससे ज़्यादा हमें यूज नहीं करना है। Keep out of the reach of children. बच्चों के संपर्क से इसे दूर रखें।